Bihar board से जितने भी विद्यार्थी वर्तमान में क्लास 9th से लेकर 12th तक किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हैं, तो आपका जो हर एक मंथ मासिक परीक्षा होता है तो उस मासिक परीक्षा का यहाँ पे डेट वगैरह, रूटीन वगैरह सभी चीज़ जारी कर दिया गया है। जो इस मंथ में अर्थात कि सितंबर मंथ में जो होगा आपका मासिक परीक्षा, उसके लिए अपडेट आ चुका है। तो सभी क्लास का हम लोग रूटीन वगैरह इस वीडियो में समझेंगे। उसके साथ साथ जो भी विद्यार्थी टेंथ ट्वेल्व में है उनका तो अब बोर्ड एग्जाम पढ़ने जा रहा है, एग्जाम फॉर्म वगैरह भरा रहा है, तो आपका कब तक मासिक परीक्षा भी होगा इसकी भी हम लोग चर्चा करेंगे, तो ध्यान से समझिएगा। अब देखिए, पहले जो औफीशियल अपडेट आया है उसको समझते हैं, उसके बाद और सभी मूल प्रश्न की बात करेंगे। तो यहां पे जानकारी दिया जा रहा है कि 9वीं से 12वीं तक की मासिक परीक्षा 23 से, मतलब इस मंथ में सितंबर मंथ में 23 से आपका एग्जाम शुरू होगा। बताया जा रहा है आगे की तरफ कि बिहार के सभी सरकारी स्कूलों में 9वीं से 12वीं कक्षा की मासिक परीक्षा 23 सितंबर से होगा। परीक्षा से पहले निर्धारित विषय को पूरा कराने के लिए विशेष कक्षाएं चलेंगी। परीक्षा के बाद उत्तर पुस्तिका की जांच दुर्गा पूजा की छुट्टी से पहले होगा। इसको लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशक योगेंद्र सिंह ने बुधवार को सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को दिशा निर्देश जारी किया है। 9वीं और 10वीं के बच्चों की मासिक परीक्षा 26 सितंबर तक, 11वीं और 12वीं के छात्र छात्राओं की मासिक परीक्षा 30 सितंबर तक चलेगा। ठीक है, 9वीं 10वीं का 23 से शुरू कर 26 तक चलेगा और 11वीं 12वीं का 30 सितंबर तक। तो यहाँ पे डेट वगैरह मिल गया, आगे मैं रूटीन वगैरह सभी चीज आपको दिखा दे रहा हूं। अब दो तीन महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मासिक परीक्षा है जो हर मंथ एग्जाम हो रहा है, तो इसमें देखिए आप 9 10th 11th 12th तो सितंबर तक सिलेबस पढ़ाया गया होगा, उसी से प्रश्न आएगा। सिलेबस कैसे पता चलेगा, तो आपकी स्कूल में जितना पढ़ाई हुआ अगर सिलेबस कम है तो बताया जा रहा है कि विशेष कक्षा चलाकर और सिलेबस वगैरह कंप्लीट कराने का निर्देश दिया गया है। और उसके साथ साथ दूसरा तरीका है समझने का कि आप देख रहे हैं कि प्रथम जो आपका मासिक परीक्षा होता है पहली बार, तो उसमें दो एक से दो चैप्टर से प्रश्न आता है। तो ऐसे ही समझिए सितंबर वाला है तो लगभग आपसे आधा से जो आपका हर एक पार्ट, जो हर एक विषय में आधा सिलेबस होगा उससे एक दो चैप्टर आगे तक से प्रश्न आएंगे। ठीक है, तो ये सिलेबस रहता है पूरा, उसका आप सिलेबस वगैरह खरीदेंगे तो उसमें पूरा रहता है कि सितंबर तक कितना पढ़ना चाहिए। जैसे मान लीजिए आप ट्वेल्व के विद्यार्थी हैं तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कितना आपको समाप्त करना है, ऑप्टिक्स में कितना समाप्त करना है, पूरा सिलेबस होता है, उसी के अकॉर्डिंग प्रश्न सेट होता है। तो ये आपका मासिक परीक्षा सितंबर वाला। अब चलिए बात करते हैं कि 9th का और 11th का। ठीक है, 9th का 11th का मासिक परीक्षा तो अभी चलेगा पूरा जनवरी फरवरी तक होगा। मार्च में जब आपका एनुअल एग्जाम हो जाएगा 9th और 11th का, तो उसके बाद आपका मासिक परीक्षा मतलब कि फिर आपका फिर जब एनुअल एग्जाम हो जाएगा फिर आपका 10th का 12th का मासिक परीक्षा जारी रहेगा। बट जो विद्यार्थी अभी वर्तमान में 10th में है, जिनका एग्जाम फॉर्म भरा रहा है या 12th में है, उनका मासिक परीक्षा कब तक होगा? तो देखिए 12 वाले विद्यार्थियों का तो अगर सभी चीज सही रहा तो ये आपका लास्ट monthly exam है, क्योंकि अगले मंथ में अक्टूबर में आपका सेंटअप एग्जाम होगा और सेंटअप एग्जाम चूंकि 100% सिलेबस से होता है तो आपका मासिक परीक्षा की कोई आवश्यकता नहीं। तो अक्टूबर के बाद मतलब ये आपका अगर से सभी चीज इस रूप में चल रहा है, अगर सभी तैयारी बिहार बोर्ड का सही रहा तो 12 का ये लास्ट ही समझिए मासिक परीक्षा। इसके बाद आपका 100% सिलेबस से अक्टूबर में आपका हो जाएगा सेंटअप एग्जाम, उसके बाद सीधे आपको फरवरी में फाइनल बोर्ड एग्जाम देना होगा। और टेंथ के परीक्षार्थियों का, तो टेंथ के परीक्षार्थियों का भी ये मासिक परीक्षा होगा और अक्टूबर वाला भी मासिक परीक्षा देना होगा। और नवंबर मंथ में टेंथ का भी सेंटअप एग्जाम हो जाएगा तो वो, वो भी हंड्रेड परसेंट सिलेबस से प्रश्न रहेगा। तो उसके बाद आपका समझिए मासिक परीक्षा खत्म, उसके बाद सीधे आपको भी फरवरी में फाइनल बोर्ड एग्जाम देना होगा। तो टेंथ के विद्यार्थियों का भी दो मासिक परीक्षा देना पड़ सकता है। और वहीं पे ट्वेल्थ के परीक्षार्थियों का अगर सभी चीज सही रहा तो अंतिम ही मासिक परीक्षा होगा। इसके बाद सीधे आपको सेंटअप एग्जाम में सम्मिलित होना होगा, उसके बाद मासिक परीक्षा आपका पूरी तरह समाप्त हो जाएगा, सीधे फाइनल बोर्ड एग्जाम आपको देना है। और नाइन्थ और टेंथ का तो, और नाइन्थ और इलेवेंथ के विद्यार्थियों का तो चलेगा मार्च तक। मार्च में आपका जब एनुअल एग्जाम होगा, वार्षिक परीक्षा, फिर आपका आप चल जाएंगे नाइन्थ वाले टेंथ में, इलेवेंथ वाले ट्वेल्थ में, आपका मासिक परीक्षा फिर टेंथ और ट्वेल्थ का शुरू हो जाएगा। तो ये तो मैंने मासिक परीक्षा का डेट वगैरह बताया। अब रूटीन अगर आपको देखना है तो सिंपल सा आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करके गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम A r carrier point type करके सर्च कीजिए, आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा। और A r carrier point dot com website देखिए इस तरह आप में शो होगा सबसे ऊपर। सिंपल सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट इस रूप में ओपन हो जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़िएगा, अगर आप टेंथ ट्वेल्व के परीक्षार्थी हैं तो यहाँ पे एडमिट कार्ड में आपका ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड का लिंक है, एग्जाम फॉर्म का लिंक है, तो यहाँ से पूरा आप देख सकते हैं। अगर आप इलेवेंथ के परीक्षार्थी हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा रहा है, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म की पूरी जानकारी है वो भी आप पढ़ सकते हैं। अच्छा, और मासिक परीक्षा का रूटीन देखना है तो यहीं पे नीचे की तरफ बढ़ते आइएगा, नीचे की तरफ आइएगा तो अगर आप टेंथ के परीक्षार्थी हैं तो यहाँ पे टेंथ वाले monthly exam जो लिखा है, देखिए Bihar board class tenth monthly exam September दो हज़ार चौबीस रूटीन, तो इस पे आप क्लिक करके पूरा अपना जानकारी ले सकते हैं। रूटीन वगैरह है। ट्वेल्व के परीक्षार्थियों के लिए यहाँ पे है, नाइन्थ के परीक्षार्थियों के लिए यहाँ पे नाइन्थ वाले में देखिए यहाँ पे सितंबर वाले मासिक परीक्षा का रूटीन है। अगर वहीं पे आप इलेवेंथ के परीक्षार्थी हैं तो यहाँ पे इलेवेंथ वाले में सेक्शन में यहाँ पे देख सकते हैं पूरा यहाँ पे रूटीन वगैरह दिया गया है। मैं चलिए सब पे आपको क्लिक करके दिखा दे रहा हूं। अब देखिए जैसे मैंने इलेवेंथ के मासिक परीक्षा पे क्लिक किया तो पूरा जानकारी यहाँ पे ऑफिशियल अपडेट जो आया वो भी अपडेट है। यहाँ पे आप नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पे रूटीन वगैरह पूरा कि तेईस से शुरू होकर आपका तीस तक चलेगा। यहाँ पे पूरा एग्जाम रूटीन डाउनलोड करने का लिंक, क्वेश्चन पेपर वगैरह वायरल होगा तो यहीं से आप देख पाएंगे। उसी तरह मैंने नाइन्थ पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए नाइन्थ का पूरा रूटीन वगैरह जो ऑफिशियल अपडेट आया है वो भी देख सकते हैं। जो रूटीन है कि आपका तेईस से लेकर पच्चीस तक चलेगा तो वो भी आपका पूरा यहाँ पे रूटीन वगैरह दिया गया है, किस दिन किस विषय का एग्जाम होगा। फिर उसी तरह मैंने ट्वेल्व पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए ट्वेल्व के आपका मासिक परीक्षा सितंबर वाला का पूरा जानकारी यहाँ पे रूटीन वगैरह उसी तरह सभी चीज आप देख सकते हैं। और टेंथ के आप परीक्षार्थी हैं तो टेंथ वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो बताया जा रहा था कि आपका नौवीं और दसवीं का छब्बीस सितंबर तक और ग्यारहवीं और बारहवीं का तीस सितंबर तक चलेगा। तो यहाँ पे पूरा जानकारी यहाँ पे टेंथ के यहाँ पे सितंबर वाले मासिक परीक्षा का रूटीन वगैरह सभी चीज आप देख सकते हैं। तो अभी के इस पूरे वीडियो की सारांश की हम लोग चर्चा कर ले तो आपके नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ सबका जो हर एक मंथ एग्जाम हो रहा है तो सितंबर वाले मासिक परीक्षा का डेट वगैरह आ चुका है, तेईस से आपका एग्जाम शुरू होने जा रहा है। पूरा जानकारी इस वीडियो में मैंने समझा दिया। रूटीन वगैरह देखना है, इलेवेंथ के छात्रों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा रहा है, ट्वेल्व और टेंथ के विद्यार्थियों का एग्जाम फॉर्म भरा रहा है, रजिस्ट्रेशन कार्ड डाउनलोड हो रहा है, पूरा जानकारी। और सितंबर वाले मासिक परीक्षा नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्व का संपूर्ण जानकारी आपको पढ़ना है, रूटीन वगैरह देखना है तो A r carrier point search करके A R career point dot com website पे आके मैंने दिखा दिया, हर एक जानकारी यहाँ पे उपलब्ध है। तो यहाँ से आकर रूटीन वगैरह देख लीजिए। और कोई जानकारी चाहिए तो यहाँ पे सभी जानकारी है और सभी तरह का लिंक यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ से आकर सभी जानकारी चेक कर लीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।